दोस्तों, आज के वीडियो में बात करेंगे TCL के 2021 के tv series के बारे में, जो उन्होंने खुद अनाउंस कर दिया है सेस 2021 के इवेंट में, जिसको बोलते हैं कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक शो। उन्होंने वहां पे अनाउंस किया है उनके C825, C725 और P725 tv series को। तो ये सारी tv series क्या है और क्या खास इस बार 2021 में TCL करने वाला है, सब कुछ बताऊंगा इसी वीडियो में। लेकिन उसके पहले अगर हमारे चैनल पे आप पहली बार विजिट किए हो तो सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए, घंटी बजाइए, टंडना शुरुआत करते हैं वीडियो की। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश, आप देख रहे हो happy guide. So let's get started. तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले बात कर लेते हैं TCL के C825 TV series के बारे में। तो यहाँ पे आपको क्वांटम डॉट डिस्प्ले टेक्नोलॉजी दी गई है, साथ ही साथ यहाँ पे mini LED टेक्नोलॉजी भी दी गई है, जहाँ पे जो नंबर ऑफ एलईडीज होते हैं जो tv के पैनल के पीछे वो बहुत ही ज्यादा होंगे और इसका सीधा सीधा फर्क पड़ेगा tv के ब्राइटनेस पे, जहां पे आपको फुल एरे लोकल डिमिंग का भी सपोर्ट दिया गया इसी tv में। तो यहाँ पे अच्छे डीप ब्लैक्स और साथ ही साथ यहाँ पे जो ब्राइट सीन होंगे वहां पे जो व्हाइट्स का जो लेवल होगा वो भी बहुत ही बढ़िया देखने को मिलने वाला है इस tv में। और बात कर ले यहाँ पे कुछ हाईलाइट्स के इस tv के बारे में, तो यहाँ पे आपको Dolby Vision plus Dolby Vision IQ, ये सेम टेक्नोलॉजी LG ने पिछले साल ऑलरेडी अनाउंस कर दिया था, उनके टेक्नोलॉजी tv में आ रही थी। इस बार TCL ने भी इससे, इसी टेक्नोलॉजी को अडेप्ट किया है उनके नई tv series में। और HDR content को आप अच्छे से एंजॉय कर सको इसलिए यहाँ पे HDR imaging technology भी दी गई है। साथ ही साथ बात कर ले गेमर्स के बारे में, तो सबसे यहाँ पे बड़ी खुशखबरी निकल के आती है कि यहाँ पे इस tv में 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है, MEMC का सपोर्ट दिया गया है, वेरिएबल रिफ्रेश रेट ए ले ए एल एल एम जिसको बोलते हैं ऑटो लो लेटेंसी मोड, ये सभी का सपोर्ट देखने मिलेगा। तो इस tv में आप गेमिंग को बहुत ही बढ़िया से इस्तेमाल करके एंजॉय करने वाले हो। और साथ ही साथ नए प्ले स्टेशन के साथ जो आने वाली खास बात होती है वो होती है यहाँ पे 2.1 HDMI compliant port. तो इस tv में आपको 2.1 HDMI eARC port दिया गया है, जिससे आप नए प्ले स्टेशन को कनेक्ट करके फुल एंजॉय कर सकते हो। TCL की ये tv series में आपको यहाँ पे अटैच्ड वेबकैम भी दिया गया है, जिसके थ्रू आप वीडियो कॉल वगैरह भी कर सकते हो। और जो कैमरे का जो मेगापिक्सल है वो 4 मेगापिक्सल दिया गया है। और अब बारी आती है बात करने के लिए TCL के C25 TV series के बारे में। तो यहाँ पे आपको QLED display तो दिया गया है, क्वांटम डॉट डिस्प्ले टेक्नोलॉजी का यूज तो किया गया है, साथ ही साथ यहाँ पे आपको डॉल्बी विजन और डॉल्बी एटमॉस का भी सपोर्ट दिया गया है। और यहाँ पे एक टेक्नोलॉजी जो लेके आया है TCL ने स्पेसिफिक टू ये tv series में, जहां पे AIPQ engine दिया गया है, जो बेसिकली आपके पिक्चर एक्सपीरियंस या फिर व्यूइंग एक्सपीरियंस को बहुत ही बढ़िया बना देगा और जो पिक्चर क्वालिटी होगी काफी अच्छी देखने को मिलने वाली है इस tv series में। और साथ ही साथ यहाँ पे 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट तो दिया गया है, गेमर्स के लिए अच्छी बात तो इस tv में भी है। यहाँ पे आपको HD में 2.1 का भी सपोर्ट दिया, ER सपोर्ट के साथ आने वाला ये पोर्ट है। और इसी के साथ ही साथ यहाँ पे आप नए प्लेस्टेशन को एंजॉय कर सकते हो इस tv series में भी। और इसी के साथ ही साथ इस tv में आपको MEMC का भी सपोर्ट दिया गया है, तो जिसमें आप गेमिंग करते वक्त या फिर स्पोर्ट्स और एक्शन सीन्स देख रहे हो तो वहां पे कोई भी आपको ब्लरनेस देखने को नहीं मिलेगा।
और साथ ही साथ यहाँ पे आपको वॉइस अनेबल्ड रिमोट भी मिल जाता है, जिससे आप वॉइस के थ्रू टीवी को कंट्रोल कर सकते हो। और अगर आप सोच रहे हो कि यहाँ पे एचडीआर कंटेंट एंजॉय करने के लिए क्या इसमें एचडीआर का सपोर्ट है, तो यहाँ पे आपको एचडीआर टेन का भी सपोर्ट दिया गया। साथ ही साथ बात कर ले यहाँ पे ऑडियो के बारे में, तो यहाँ पे ऑनक्यू के स्पीकर्स लगे हुए देखने को मिलेंगे आपको इस टीवी में। और अब बारी आती है टीसीएल के ये साल के लास्ट tv series के बारे में बात करने के लिए, और उसका नाम है टीसीएल की P25 TV series, जहां पे आपको 4K का रेजोल्यूशन दिया गया है। यहाँ पे qled डिस्प्ले नहीं यूज़ किया गया है और डॉल्बी विजन और डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट तो आपको इस टीवी में देखने मिल ही जाएगा। यहाँ पे आपको वॉइस एनेबल रिमोट मिल जाता है, एंड्रॉइड टीवी ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ आने वाली ये टीवी है। और बात कर ले यहाँ पे कुछ हाईलाइट्स के बारे में, तो यहाँ पे टीसीएल ने पार्टनरशिप किया है गूगल के साथ और एक बढ़िया सी गूगल टीवी आने वाली है 2021 में, जो आप सभी को देखने को मिलने वाली है। इसी के साथ ही साथ एक और अपडेट निकल के आई है टीसीएल की तरफ से, जहां पे OD0 mini LED technology को यूज करते हुए एक अल्ट्रा स्लिम टीवी को लॉन्च करने का प्लान है 2021 में। तो ये सारे कुछ खास इंपॉर्टेंट अपडेट्स थे टीसीएल की तरफ से। और अपडेट के लिस्ट में लास्ट बट नॉट लीस्ट यहाँ पे टीसीएल ने अनाउंस किया है उनके टैब 10 के बारे में, जो आपको बहुत ही जल्दी मार्केट में, इंडियन मार्केट में देखने को मिलने वाले हैं। तो ये सारी खास अपडेट्स जो टीसीएल ने अनाउंस किए थे और मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया है क्या आप एक्सपेक्ट कर सकते हो 2021 में टीसीएल से। इसी के साथ ही साथ आप मुझे बताइए कि आपका क्या मानना है इन tv series के बारे में। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ठोकना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। हम मिलेंगे आपको अगले वीडियो में बहुत ही धमाकेदार कंटेंट के साथ। So till then keep smiling and keep watching Happy Guide. Bye bye.